अगर कोई मुझसे पूछे कि सर Indian Polity में कोई एक ऐसा चैप्टर बताइए जहां से कंफर्म हर एग्जाम में प्रश्न आता हो, तो मैं उसको यही मौलिक अधिकारों वाला चैप्टर बताऊंगा। क्योंकि चाहे आईएएस की परीक्षा हो, चाहे यूपीपीसीएस हो, roaro हो, बीईओ, UPSSSC या भारत का कोई भी एग्जाम उठा लीजिए, एक प्रश्न पॉलिटी में ज़रूर आता है, वो क्या होता है? फंडामेंटल राइट्स या मौलिक अधिकार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको क्या बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ जितने भी आर्टिकल्स हैं मौलिक अधिकार के अंतर्गत उनके बारे में बताऊंगा। तो जितने बेसिक एग्जाम होंगे, वन डे एग्जाम जैसे पीसीएस का प्री, roaro, बीईओ, उसके लिए वरदान है। थोड़ा और कभी-कभी पीसीएस में या roaro में टफ पूछ लेता है तो उसके लिए, या यूपीएससी में पूछ लेता है तो उसके लिए दूसरा वीडियो ट्वेल्व बी, और अगर एकदम ही टफ क्वेश्चन पूछना होगा मौलिक अधिकारों से संबंधित तो वो हो जाएगा ट्वेल्व सी। तो टोटल तीन कैटेगरी के तीन वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं? बाईस भाग हैं। कितने भाग हैं? बाईस भाग हैं। और बाईस भाग में पहला भाग है संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, दूसरा भाग है नागरिकता या सिटीजनशिप, और तीसरा भाग होता है मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट। तो भाग तीन है फंडामेंटल राइट, और इस भाग के अंतर्गत बारह आर्टिकल नंबर बारह से आर्टिकल नंबर पैंतीस तक आते हैं। याद रखिए, तो मौलिक अधिकार में कुल कहां से कहां तक आर्टिकल चलते हैं? बारह से लेकर पैंतीस तक के आर्टिकल किसको बताते हैं? मौलिक अधिकारों को बताते हैं। तो ये हो गया पहला पॉइंट। अब मैं आपको बताता हूं मौलिक अधिकार ओरिजिनली होता क्या है और इसके एक एक आर्टिकल के बारे में। मौलिक अधिकार क्या है? याद रखिए, किसी भी आदमी को अपना सर्वांगीण विकास, ऑल ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए कुछ अधिकारों की और कुछ स्वतंत्रताओं की ज़रूरत होती है, जिनको बोलते हैं मौलिक अधिकार। याद रखिएगा, किसी भी आदमी के सर्वांगीण विकास के लिए जिन अधिकारों एवं स्वतंत्रताओं की ज़रूरत पड़ती है उनको हम लोग बोलते हैं मौलिक अधिकार, एक लाइन में। अच्छा, अब आदमी को किन किसके लिए अधिकार चाहिए? तो पहले मैं बता दूं, मौलिक अधिकार आमतौर पे जैसे कोई पुलिस मुझे आई और अरेस्ट करना चाह रही है बिना किसी वजह के, तो अब पुलिस कौन है भाई? गवर्नमेंट का एक हिस्सा है, तो इसका मतलब गवर्नमेंट चाह रही है मुझे अरेस्ट करना, ऐसा समझिए। तो मौलिक अधिकार किसी आदमी को राज्य, राज्य का मतलब गवर्नमेंट, अब मैं आपको यहाँ राज्य शब्द का मतलब भी बताऊंगा, राज्य के खिलाफ या राज्य के अगेंस्ट में रक्षा प्रदान करता है मौलिक अधिकार। याद रखिए, मौलिक अधिकार किसके अगेंस्ट में है? राज्य के अगेंस्ट में मेरे पास जितने अधिकार हैं उनको बोलते हैं मौलिक अधिकार। अच्छा, अभी राज्य है, ये आर्टिकल बारह के अंतर्गत आता है। तो आर्टिकल नंबर ट्वेल्व कहता है कि राज्य को डिफाइन करता है। राज्य से आप क्या समझते हैं? तो मैं आपको बता दूं, राज्य का मतलब हर वो चीज़ जो गवर्नमेंट एजेंसी है। याद रखिए, गवर्नमेंट जहां जहां घुसी है हर वो चीज़ किसके अंतर्गत आएगा? राज्य में आएगा। जैसे पुलिस, डीएम, एसडीएम, जल निगम, नगर निगम, मतलब कोई भी चीज़ अगर सरकारी है तो वो क्या है, राज्य माना जाएगा। आप उसके खिलाफ मौलिक अधिकारों का क्लेम कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में। क्लियर है ना? याद रखिएगा, आप किसी भी सरकारी चीज़ के खिलाफ जाके कि मेरे मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, उस सरकारी चीज़ या उस सरकारी संस्थान के खिलाफ में केस कर सकते हैं। कहाँ पे? हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट। तो फंडामेंटल राइट हमें राज्य के खिलाफ शक्ति देता है। याद रखिएगा, ये आर्टिकल नंबर 12 कहता है क्या कि राज्य क्या है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब लोकसभा, राज्यसभा, ठीक, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव। ऐसे ही स्टेट गवर्नमेंट, जितनी म्यूनिसिपैलिटी हैं, कितनी भी अथॉरिटी हैं, सेल गेल भेल, हर वो चीज़ जहां गवर्नमेंट घुसी है वो क्या है, राज्य का हिस्सा है। और सुप्रीम कोर्ट भी बड़ी अच्छी कहता है, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि कोई भी प्राइवेट आदमी भी राज्य कहा जाएगा अगर गवर्नमेंट का उसमें इन्वॉल्वमेंट है तो। याद रखिए, गवर्नमेंट का हर जगह जहां पे इन्वॉल्वमेंट है हर उस जगह को क्या बोला जाएगा, राज्य कहा जाएगा। आर्टिकल नंबर 13 आ जाइए, क्या कहता है आर्टिकल नंबर 13 कहता है कि कोई भी कानून बनेगा कोर्ट उसकी न्यायिक समीक्षा कर सकता है। याद रखिए, कोई भी कानून अगर किसके संबंधित बनेगा, मौलिक अधिकारों से संबंधित कोई भी कानून बनेगा तो वो न्यायिक समीक्षा के या जुडिशियल रिव्यू के अधीन है। और कौन-कौन कर सकता है जुडिशियल रिव्यू? आर्टिकल नंबर 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट कर सकता है और आर्टिकल नंबर 226 के तहत हाई कोर्ट। याद रखिए, तो मौलिक अधिकार, अगर आपके मौलिक अधिकारों को कोई छीन रहा है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या सीधे कहाँ भी जा सकते हैं, हाई कोर्ट जा सकते हैं। वैसे आमतौर पे कोई केस चल रहा हो तो पहले कचहरी से निपटा जाता है, लेकिन मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा हो तो डायरेक्ट हाई कोर्ट या डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। तो याद रखिए, आर्टिकल नंबर 13 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 13 कहता है कि कोई भी कानून बनता है मौलिक अधिकारों के लिए तो ये स्वच्छंद है, मतलब इसका जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा। कौन-कौन सा? सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा, याद रखिए। ठीक, अगला आ जाइए, इसके बाद शुरू होता है ओरिजिनल मौलिक अधिकार। तो ये देखिए सामने है मौलिक अधिकार। टोटल यहाँ पे आपको छह मौलिक अधिकार दिख रहे हैं। कुल कितने मौलिक अधिकार दिख रहे हैं? छह मौलिक अधिकार, हिंदी और इंग्लिश में देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह, छह मौलिक अधिकार दिख रहे हैं। लेकिन संविधान के बाद, संविधान बनने के बाद पहले कुल सात मौलिक अधिकार थे। कितने मौलिक अधिकार थे? सात मौलिक अधिकार थे। सबसे पहला अधिकार था समानता का अधिकार, दूसरा अधिकार था स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा अधिकार था शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा अधिकार था धर्म की धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा अधिकार था संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, छठा जो था वो छठा था किसका? संपत्ति का अधिकार। छठा मौलिक अधिकार कौन सा था? संपत्ति का अधिकार। और सातवां अधिकार मौलिक था संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो टोटल कितने थे शुरुआत में? सात मौलिक अधिकार थे। लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा जो संपत्ति का अधिकार था आर्टिकल नंबर 31, उसको हटा के किसमें घुसेड़ दिया गया? उसको हटा के कानूनी अधिकार बना दिया गया और संविधान के आर्टिकल 300 ए में रख दिया गया। अब ये कौन सा अधिकार है? कानूनी अधिकार है। याद रखिए, संपत्ति का अधिकार पहले क्या था? कानूनी मौलिक अधिकार था। अब उसको मौलिक अधिकार से हटा के अब वो कानूनी अधिकार बना दिया गया। तो 300 ए, आर्टिकल 300 ए में संपत्ति के अधिकार को डाल दिया गया है, ठीक है। और वो कौन से भाग में है? बारहवें भाग में है। ये बात याद रखिएगा। तो अब कुल कितने आर्टिकल हैं टोटल? अब छह मौलिक अधिकार हैं। तो आपको रट लेना चाहिए कितने मौलिक अधिकार? छह। सबसे पहले समानता का अधिकार 14 से 18, याद रखिएगा। सबसे पहला समानता का अधिकार 14 से 18। आमतौर पे किसी एग्जाम में, छोटे मोटे वनडे एग्जाम में इन्हीं से आ जाता है, ठीक। ये बेसिक लेवल है। इसके बाद वाली वीडियो में आप देखेंगे एक एक चीज का सब कुछ। और सबसे जरूरी बात जानते हैं क्या है? पीसीएस में और आईएएस में अधिकार से अपेक्षा इनका एक्सेप्शन आता है कि अपवाद कौन-कौन से हैं, वो एग्जाम में आता है। तो मैं उसको भी बहुत बढ़िया से आपको पढ़ाऊंगा अगली वीडियो में। दूसरा अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार 19 से लेके 22 तक है। तीसरा अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार 23, 24। चौथा अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से लेके 29 तक, सॉरी 25 से लेके 28 तक। फिर पांचवा है संस्कृत एवं शिक्षा का अधिकार 29 और 30 आर्टिकल। और सबसे लास्ट में छठा अधिकार है कौन सा? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, वो है आर्टिकल 32। तो टोटल कितने हो गए? छह मौलिक अधिकार हैं। ये आपको रटना है। और ये मौलिक अधिकार शुरू होते हैं 14 से और ख़त्म होते हैं 32 पे, याद रखिएगा, ठीक। मैं शुरू में इस वीडियो की आपको बताया कि मौलिक अधिकार कुल 12 से लेके 35 तक हैं, तो मैंने आपको 12 बता दिया, मैंने आपको 13 बता दिया, 14 से लेके 32 तक यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है। अब बच रहे हैं 33, 34 और 35। एक बार उन अधिकारों को भी देख लिया जाए इस वीडियो में, तो अगली वीडियो से मैं फिर वन बाय वन एक एक अधिकारों को एक वीडियो में बहुत बढ़िया से उनके अपवादों के साथ जो कि एग्जाम में आते हैं कंप्लीट कर दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आर्टिकल नंबर 33, 34, 35। आर्टिकल नंबर 33 कहता है, ध्यान से सुनिएगा, आर्टिकल नंबर 33 कहता है क्या, पार्लियामेंट को ये पावर देता है कि जितने भी आर्म्ड फोर्सेस हैं, याद रखिएगा, ध्यान से सुनिए, आर्म्ड फोर्स के मौलिक, जैसे हर आदमी, भारत के हर आदमी के पास मौलिक अधिकार होते हैं जिनके लिए वो लड़ सकता है, किससे? राज्य के खिलाफ। किसमें लड़ सकता है? हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन आर्टिकल नंबर 33 कहता है पार्लियामेंट को ये पावर दे रखी है कि आर्म्ड फोर्सेस जितने भी हैं उनके पुलिस, आर्म्ड फोर्स और जितने भी पैरामिलिट्री हैं, इन एजेंसीज के मौलिक अधिकारों को कम किया है। याद रखिएगा, आर्टिकल नंबर 33 क्या करता है, जितने भी गवर्नमेंट के पैरामिलिट्री आर्मी, चूंकि देखिए आर्मी के मौलिक अधिकार का मतलब आप फ़ोन नहीं चला सकते, आप अपने मन से नहीं कुछ काम कर सकते। क्यों? क्योंकि वो अधिकारों को कम किया गया है आर्टिकल नंबर 33 से। मेरी बात समझ में आ गया ना? कुल मिला के आर्टिकल नंबर 33 पुलिस की, आर्मी के अधिकारों को, मौलिक अधिकारों को कम करता है। और ये ताकत किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है, याद रखिएगा। अगला आ जाइए आर्टिकल नंबर चौबीस, चौंतीस, सॉरी, आर्टिकल नंबर 34 क्या कहता है कि उन जगह, ध्यान से सुनिए, उन जगह जहां पर क्या लगा हुआ है, मार्शल लॉ लगा है। मार्शल लॉ का मतलब क्या होता है जानते हैं? जहां पे आर्मी को ज़्यादा पावर दी गई है। जैसे आपने अभी हाल में सुना होगा मणिपुर हिंसा में, तो वहां पे मार्शल लॉ है, किसका है? अफस्पा है। आर्म्ड फोर्स का स्पेशल एक्ट लगता है जहां पे आर्म्ड फोर्स को ज़्यादा ताकत दे दी जाती है वहां के रिस्पेक्टिव पुलिस से ज़्यादा। तो आर्टिकल नंबर 34 किससे संबंधित है? मार्शल लॉ से। मतलब जैसे जम्मू कश्मीर में पहले था, क्या था कि जम्मू कश्मीर में आर्मी के पास वहाँ की पुलिस से ज़्यादा ताकत थी, तो इसको बोलते हैं मार्शल लॉ या अफस्पा। आर्म्ड फोर्सेस को ज़्यादा पावर दे देना, गोली चला देना, इन सब पावर आर्म्ड फोर्स को दे देना, ये किसमें आता है? अफस्पा में आता है। ये है आर्टिकल नंबर 34। और लास्ट है आर्टिकल नंबर 35, जिसमें बताता है कि कोई भी चीज़, कोई भी अमेंडमेंट करना होगा, कुछ बनाना बिगाड़ना, ये सारी ताकत किसके पास है? याद रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास है। किसी स्टेट गवर्नमेंट के पास संवैधानिक अधिकारों को अमेंड, कौन से अधिकारों को, मौलिक अधिकारों को अमेंड करने की ताकत किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है। पार्लियामेंट कानून बना सकती है किसके लिए? मौलिक अधिकारों के लिए। यह आर्टिकल नंबर 35 कहता है। ठीक है, तो ये हुआ आर्टिकल नंबर 12 से 35 तक। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट अब टॉपिक बताना शुरू करूंगा। क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक का मतलब, मैं अगले टॉपिक में आपको बताऊंगा आर्टिकल नंबर तेरह, सॉरी चौदह से समानता के कौन-कौन से अधिकार हैं, उन अधिकारों का अपवाद क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अब आपको इसके बाद क्या करना होगा, TOPPERSCODE पे जाके जितने भी ऑब्जेक्टिव आप देख रहे होंगे, 20-20 30-30 टेस्ट मैं उसमें अपलोड कर रहा हूँ पुराने साल के पेपर को ही मिला के, तो वो आपके लिए ब्रह्मास्त्र का काम करेगा। Thank you so much. कैसी लगी वीडियो बताना चाहें तो ज़रूर बताइएगा।